Hello student, today I am going to teach Hindi lesson number seven बोध। अभी बोध क्या है बच्चों, ये आपको देखना है। मतलब बोध मतलब हमें ज्ञान भी होता है, जानना भी होता है, है ना। और हम इसमें क्या करेंगे बच्चों, समझेंगे। मैं आपको बता रही हूँ, देखो, पढ़ो, समझो और बताओ। इसको आपको पढ़ना भी है, समझना भी है और बताना भी है। तो ये बहुत ही इजी है बच्चों। देखो यहाँ पे आईज का चित्र बना के दिया है ना, आईज है, उसका पिक्चर ड्रॉ किया है, जिसका क्या होता है, आंख। अब यहाँ पे क्या करना है बच्चों, वचन। आपने ग्रामर में वचन पढ़ा होगा, जो होता है एक वचन और बहुवचन। ओके, तो ये जो आंख है बच्चों, ये एक वचन है। अब देखो इधर क्या दिख रहा है, आंखें, ये क्या है, बहुवचन है। तो ये आपको ऐसा ही पिक्चर ड्रॉ करना है और अपने होमवर्क में भी ऐसे ही लिखना पड़ेगा। देखो यहाँ पे क्या दिया है, पेटी दिया है और पेटियां, मतलब पेटी एक वचन और पेटियां बहुवचन। अब देखो औषधि एक है, एक बॉटल है ना। अब यहाँ पे बहुत सारी हैं, तो ये क्या है, औषधियां, मतलब आपका औषधि एक वचन है और औषधियां बहुवचन है। पपीता और पपीते, एक पपीता और एक से जो ज्यादा होते हैं वो बहुवचन होते हैं। तो क्या हो गया बच्चों, ये बहुवचन हो गया। अभी आप फिफ्थ में गए हैं ना, तो आपको ग्रामर इतना नहीं होगा नॉलेज, बट मैं आपको बता देती हूँ। जैसे आपका वन और मेनी होता है ना बच्चों, ठीक उसी प्रकार से ये एक वचन और बहुवचन होता है। अब देखो यहाँ पे क्या है, आम और क्या आएगा इसका, आम का आम ही आएगा, ठीक है। अगर इसमें ये अभी आपका इंग्लिश में होता है तो कैसे होता है, है ना। अभी देखो आंख है तो आंख को इंग्लिश में क्या बोलेंगे, आईज, है ना। और जब दो आ जाएंगी तो एस लग जाता है। पहले आपकी स्पेलिंग जो रहती है वो रहती है, इसके बाद जब भी हम मेनी करते हैं तो उसमें क्या लग जाता है बच्चों, यस लगा देते हैं, है ना। वैसे ही होता है एक वचन और बहुवचन। तो फिर इसमें आपको मैंने यहाँ तक आम तक बता दिया है बच्चों। अभी हम नेक्स्ट लाइन में चलते हैं। तो नेक्स्ट में क्या है, देखो माला, जो गले में पहना जाता है, मालाएं, बहुत सारी मालाएं यहाँ पे दिख रही हैं। सिक्का, सिक्के, अब एक वचन सिक्का और सिक्के बहुवचन। तौलियां एक वचन, तौलिए बहुवचन। बंदर एक वचन, बंदरिया बहुवचन। और बिल्ली, देखो बिल्ली क्या है, एक वचन, बिल्ली एक वचन। और, और क्या है, और बिलाव, है ना? बहुवचन। अब इसके बाद मैं आपको बताती हूँ नेक्स्ट क्या है। सिंह, ओके बच्चों, देखो आपका तौली तौलिए तक तो एक वचन और बहुवचन है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या आ जाता है बच्चों आपका? स्त्रीलिंग और पुल्लिंग। ये जो बंदर बंदरिया दिया है ना, ये स्त्रीलिंग और पुल्लिंग भी होता है, ठीक है। तो यहाँ पे बंदर क्या है और बंदरिया अलग हो जा रही है ना, और यहाँ पे बिल्ली और बिलाव हो जा रहा है, तो दोनों अलग जाति के हो जा रहे हैं ना। जाति तो वही है लेकिन लिंग अलग हो जा रहा है ना, मतलब उनका जेंडर चेंज है। तो ये बंदर है और ये बंदरिया है, तो ये बंदर क्या है? पुल्लिंग है और बंदरिया स्त्रीलिंग है, है ना। अब बिल्ली क्या है? स्त्रीलिंग है और बिलाव पुल्लिंग है। इसमें आपको मैंने वचन भी बता दिया और लिंग भी। और आगे देखते हैं, ये भी वही है, लिंग है। सिंह सिंहनी, क्या है? सिंह और सिंहनी। सिंह है पुल्लिंग और सिंहनी है स्त्रीलिंग। गाय बैल, हिरन हिरनी, नागिन नाग, चूहिया चूहा। ये हो गया लिंग आपका। ओके बच्चों, तो जब आप इसको होमवर्क में करेंगे बच्चों तो ऐसे ही आपको पिक्चर ड्रॉ करना है और लिखना है। जब स्टार्टिंग का आप ड्रॉ करेंगे और लिखेंगे तो एक कॉलम में लिखेंगे एक वचन और दूसरे कॉलम में लिखेंगे बहुवचन। और जब आपको वहाँ से करना रहेगा ना, जहाँ से ये बिल्ली और बिलाव है और और क्या था, वन मिनट, हाँ हाँ, बंदर और बंदरिया, यहाँ से जब स्टार्ट करेंगे ना तो एक कॉलम में एक कॉलम में लिखेंगे पुल्लिंग और दूसरे कॉलम में लिखेंगे स्त्रीलिंग। तो जो स्त्रीलिंग जाति के रहेंगे वो उसमें लिखेंगे, जो पुल्लिंग रहेंगे वो उसमें लिखेंगे पुल्लिंग में। ओके बच्चों, और आपको ये पिक्चर ड्रॉ करना है। वैसे सब तो इजी है, बस दो चार पिक्चर हैं जो बहुत हार्ड हैं, जैसे कि सिंह हो गया, गाय हो गया, हिरन हो गया। अगर ये बहुत डिफिकल्ट लगे तो रहने देना, अगर आप कोशिश करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। घर में बैठ के वैसे भी आपकी टाइम पास हो जाएगी। ओके बच्चों, तो अभी देखो, अभी आपका वो फिनिश होता है ना। अब देखो ब, अभी हमने अ देखा ना, अब ब, समान और विरुद्ध। समान और विरुद्ध का मतलब जानते हैं, एक है समानार्थी और दूसरा है विरुद्धार्थी, ठीक है। एक क्या रहेगा, एक वर्ड का हमें समान वर्ड बताना पड़ेगा।
फॉर एग्जाम्पल आँख, नेत्र, दोनों एक ही होता है ना बच्चों? आँख भी एक ही होता है, नेत्र भी एक ही होता है। मतलब नेत्र मीन्स भी आँख होता है, आँख मीन्स भी आँख होता है है ना? तो देखो यहाँ पे क्या दिया है, आँख, नेत्र, ये आपका क्या है, समानार्थी है। क्या है? समानार्थी। ऐसे जब आप लिखने जाएंगे ना नंबर वन नंबर टू, उसके पहले जब आप क्वेश्चन लिखेंगे इसके बारे में लिखना है तो पहले लिखेंगे समानार्थी शब्द, उसके बाद लिखेंगे आंख, आंखें। और देखो वृक्ष, पेड़, पंछी, पक्षी, पुष्प, फूल। अभी दोनों एक ही नाम है ना, लेकिन अलग अलग है, समान। द्वार, दरवाजा, चारपाई, खटिया, सबेरा, सुबह, केस, बाल, केस, बाल। ओके बच्चों, देखो यहाँ पे बाल दिया है ना, तो ये आपका है समानार्थी, ठीक है। अब देखो आपका आएगा विरुद्धार्थी। विरुद्धार्थी भी मैं आपको बता देती हूँ। जैसे जो समान लिखा था, समान तो मैंने बता दिया आपको समानार्थी। अब विरुद्धार्थी, दिन रात, मतलब इसका उल्टा आता है, अपोजिट। जो आप इसमें इंग्लिश में अपोजिट वर्ड बोलते हैं ना, वो। अब इसमें देखो क्या है, ऊपर नीचे, क्या है, कम अधिक, है ना, छोटा बड़ा। देखो यहाँ पे बड़ा है ना। अभी हम नेक्स्ट देखते हैं बच्चों, गरम ठंडा, सुखी दुखी, बंद खुला, आगे पीछे। ये भी आपका क्लियर हो गया बच्चों? हाँ, ये भी क्लियर हो गया। तो मैंने आज आपको क्या क्या सिखाया, वचन सिखाया, इसमें आपका ग्रामर भी हो गया, वचन हो गया आपका, लिंग हो गया आपका, और आपका समानार्थी हो गया, और, और विरुद्धार्थी हो गया। मतलब चार टॉपिक आपने इतने से पिक्चर में और नाम में सीख लिया है। ओके बच्चों, I hope आपको समझा होगा। और ये पिक्चर तो आपका बहुत ही इजी है, ये सारे पिक्चर भी आपको वैसे ही ड्रॉ करने हैं और वैसे ही लिखना है, समानार्थी भी और विरुद्धार्थी भी। ओके बच्चों, तो एकदम अच्छे से एग्जाम में भी आता है आपको, एग्जाम में भी पूछेगा, तो आप लोग ये अच्छे से अपना लिखना भी और पढ़ना भी और इसको माइंड में भी रखना, लर्न भी करना। ओके बच्चों, I hope आपको समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट लेसन हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। ओके बच्चों, अगर वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स में भी शेयर करें। ओके बच्चों, thank you.